Audio Jungle. Audio Jungle.
Welcome to my channel. तो आज के टैरो रीडिंग का टॉपिक है who wants to marry you. तो कौन जो है वो आपसे शादी करने की इच्छा रखते हैं या क्या फीलिंग्स है उनके लिए और ऐसा क्यों है, ठीक है। तो ये जो है एक टाइमलेस कलेक्टिव रीडिंग है, कुछ चीज़ें आपकी सिचुएशन से रेजोनेट करेगी, कुछ चीज़ें नहीं भी रेजोनेट करेगी, आप उसे एज इट इज़ छोड़ सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हैं तो आप इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर ऑल पर प्रेस करें जिससे आपको सही समय पर नोटिफिकेशंस मिल पाएँ और आप कंटेंट को एंजॉय करें। आ रहा है यहाँ पे seven of swords, okay. Next आ रहा है यहाँ पे page of pentacles, Taurus Virgo Capricorn की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे टू ऑफ वॉन्ड्स, नेक्स्ट आ रहा है थ्री ऑफ कप्स, ओके, और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे nine of cups. Seven of swords को क्लैरिफाई भी कर लेते हैं, ओके। तो यहाँ पे जो है एक पर्सन है, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, अपने जेंडर के हिसाब से एसोसिएट होना, आ, मतलब रेजोनेट करना। वो पर्सन जो है आपके लिए हिडन फीलिंग्स रखते हैं, लगभग आठ महीने या आठ साल भी हो सकते हैं। ये पर्सन ने अपनी फीलिंग्स को आपसे बहुत लंबे समय से छुपा रखा है और ऐसे प्रिटेंड करते हैं कि नहीं, मुझ में कोई मतलब मुझे ऐसी कोई फीलिंग नहीं है, मैं तो बस सिर्फ एक दोस्त मानता हूँ और जान पहचान है, हम एक गुड फ्रेंड्स है, जस्ट गुड फ्रेंड्स वाली एनर्जी है। लेकिन इस पर्सन के मन में जो है आपके लिए बटरफ्लाइज रहती हैं, ठीक है, मन में या पेट में जो है वो बटरफ्लाइज आती हैं। ये पर्सन जो है वो आपसे शादी करने की इच्छा रखते हैं और ये पर्सन जो है वो आपके म्यूचुअल फ्रेंडशिप में है या म्यूचुअल फ्रेंड्स जो आपके होंगे बहुत ही घनिष्ठ, घनिष्ठ मतलब बहुत ही क्लोज जो है वो आपके फ्रेंड्स होंगे और उसके भाई बहन भी हो सकते हैं या उसका दोस्त भी हो सकता है, हो भी सकती है, मतलब जो भी जेंडर हो, तो ऐसी एनर्जी यहाँ पे आ रही है। ये पर्सन काफ़ी लंबे समय से आपके बारे में सोच रहे हैं, वो आपको अपना दिल देना चाहते हैं, आपको अपनी दुनिया देना चाहते हैं, सब कुछ इस तरीके से वो सोचते हैं। काफ़ी ड्रामेटिक या फिल्मी पर्सन ये हो सकता है या हो सकती है, ऐसी एनर्जी है। इस पर्सन के मन में ये है या थॉट प्रोसेस ये है कि वो आपसे शादी करे तो बीच एरिया पे हो और वहाँ पे जो है बहुत सारी आ, मतलब कर्टेन्स हो, चेयर्स हो, कुछ इंग्लिश या रोमन तरीके की फैमिली या कह सकते हैं आ, शादी करने की इच्छा रखते हैं और दिन में शादी करने की इच्छा रखते हैं जिसमें पर्टिकुलर लोग आए जो वाकई में आपका अच्छा चाहते हैं। ऐसी वाली शादी नहीं करना चाहते कि 500 लोग आ रहे हैं और आप जानते भी नहीं हो कि कौन-कौन है, तो ऐसी शादी नहीं करना चाहते हैं वो। और काफ़ी सोफिस्टिकेशन वाली एनर्जी मुझे यहाँ पे लग रही है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे द एम्परर. ये पर्सन आपसे काफ़ी बड़े हो सकते हैं, चार साल का गैप हो सकता है, ऐसी एनर्जी भी यहाँ पे है। कुछ और देखते हैं यहाँ पे, या आपके भाई बहन से भी बड़े होंगे, ठीक है, तो इस वजह से भी थोड़ा सा रुक जाते हैं क्योंकि इन्होंने आपको बचपन से बड़े होते हुए देखा है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे एस ऑफ सॉर्ड्स है, एट ऑफ सॉर्ड्स है, ओके। और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे the fool, okay. इसको क्लैरिफाई भी कर लेते हैं कि ये क्यों आया है। हम्म, यहाँ पे वही मैंने कहा कि ये पर्सन के मन में आपके लिए आठ महीने या आठ साल से जो है वो रोमांटिक फीलिंग्स इन्वॉल्व हैं, लेकिन वो जो है जैसे कि उन्होंने बचपन से आपको देखा है, बड़े होते हुए देखा है, तो इस तरीके की चीज़ें जैसे आप जैसे मान लीजिए आपका कोई बड़ा भाई है या बड़ी बहन है, अब उसका दोस्त जो है वो आपको ऐसे देखे तो थोड़ा सा क्रीपी सा लगता है, ठीक है, सोचने में कि यार तुम मतलब भाई भाई या बहन की तरीके से ही हो गए ना, आ, उसका फ्रेंड है, तो वह ऐसा सोचना, क्योंकि आप दोनों में डिफरेंस है, एज का डिफरेंस है, और एकदम से इस तरीके से एक्सेप्ट करना थोड़ा मुश्किल होगा, लेकिन वो आपको बहुत सालों से प्यार करते हैं, एक फैमिली मेंबर की तरीके से देखते हैं और वो आपके साथ जो है वो आगे बढ़ने की इच्छा रखते हैं। वो आपको सच बताना चाहते हैं क्योंकि आप अब इतने बड़े हो चुके हो कि अपनी ज़िंदगी का फ़ैसला ले सको, इसीलिए जो है वो आपसे वेट, आपकी वेट कर रहे थे। लगभग चार साल का अंतर है आप लोगों में, ठीक है, तो ऐसी एनर्जी है। चलिए देखते हैं कुछ और कार्ड्स। क्वीन ऑफ वॉन्ड्स, आप अपना डिसीजन ज़रूर लोगे। नेक्स्ट आ रहा है किंग ऑफ सॉर्ड्स, ये बहुत प्रोटेक्टिव है, अगर आप इनसे शादी करते हो तब भी, अगर नहीं करते हो तब भी, वो वाली एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है पेज ऑफ कप्स, वो आपको तब से चाहते हैं जब वो टीनेजर थे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे टेन ऑफ वॉन्ड्स और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे एस ऑफ पेंटिकल, इसको क्लैरिफाई कर लेते हैं। ओके, तो ये पर्सन ना उनको कभी कभी खाता है, जैसे मैंने अभी कहा कि अगर आपका कोई बड़ा भाई बहन है जो भी हो, ठीक है, तो उसी की एज का कोई उनका दोस्त है, तो वो घर में आ रहे हैं जा रहे हैं, तो ये सोचना कि छोटा भाई बहन है तो उससे मतलब रोमांटिक फीलिंग्स इन्वॉल्वमेंट होना, तो हर इंसान को घर में क्रीपी लगेगा। और ये एक ऑब्वियस सी बात है क्योंकि हम आ, हमारी जो सोसाइटी में आ, सिखाया जाता है कि ठीक है इसमें कोई बुराई भी नहीं है, ऐसा नहीं है कि नहीं हो सकता, लेकिन इस चीज़ को थोड़ा सा क्रीपी माना जाता है कि बड़े भाई बहन का अगर कोई दोस्त है तो हम भी उसे भाई या बहन इसी तरीके से देखते हैं। आ, लेकिन वो आपको किस तरीके से देख रहा है या देख रही है और उसमें कुछ मतलब गलत इंटेंशन ना जाए, तो वो चीज़ की वजह से इस पर्सन ने काफ़ी इंतज़ार किया, लगभग आठ साल का इंतज़ार किया होगा। तो ऐसी एनर्जी, और ये पर्सन जो है अब आपके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं। लास्ट में आ रहा है किंग ऑफ कप्स है, नाइट ऑफ पेंटिकल्स है। बहुत लंबा समय जो है इस पर्सन ने इंतज़ार किया है आपका। कुछ और देख लेते हैं यहाँ पे आपके लिए मैसेजेस कि कैसा महसूस करते हैं। Be the things you loved most about the people who are gone. Next आ रहा है यहाँ पे I am so happy you choose me. वो आपसे चाहते हैं कि आप उन्हें चूज करो। रोमांटिक लव, तो वो आपके लिए ऐसा फील करते हैं। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए you are the sunshine that makes my day. Next आ रहा है one love one heart, let's get together and feel all right, spend some quality time together. और लास्ट में आ रहा है आपके लिए my feelings are getting better and deeper. तो ये चीज़ यहाँ पे एग्जिस्ट करती है। चलिए देखते हैं कुछ चार्म्स आपके लिए।
तो यहाँ पे जो है हिडन सरप्राइजेज आया है, प्रेगनेंसी के ऊपर भी जो है वो एक एक्स आई है। तो ये पर्सन जो है वो एक फैमिली इन सब चीज़ों से रिलेटेड चीज़ें सोचते हैं। न्यू लव है, आपने कभी सोचा भी नहीं होगा कि ऐसा भी कुछ हो जाएगा। फर्टिलिटी है, लॉयल्टी आ रही है यहाँ पे, क्लियरिंग कॉम्पिटिशन एग्जाम, तो प्रिंसेस का क्राउन आया है यहाँ पे। आपको बहुत अच्छी तरीके से ट्रीट करते हैं और हमेशा से ट्रीट करते आए हैं। और यहाँ पे सोल मेट का भी एक कार्ड आया है। आपका टाइम मतलब ये वेट कर रहे थे कि आप कब अपनी पढ़ाई ख़त्म कर लो या कब जॉब या बिजनेस जो भी आप करना चाह रहे हो तो वो वहाँ तक पहुँच जाओ, उसके बाद मैं अपनी फीलिंग्स को आपके सामने रिवील करूँगा और आपके लिए बहुत सडन सरप्राइज होगा ये चीज़। क्योंकि आप जैसे मैंने कहा ना कि हमारी सोसाइटी में ऐसी अपब्रिंगिंग दी जाती है और इसमें कोई बुराई नहीं है, काफ़ी अच्छी अपब्रिंगिंग है, बट स्टिल कभी-कभी जो है इमोशंस ऊपर नीचे या इंटेंस हो सकते हैं, तो ऐसी एनर्जी भी यहाँ पे आ रही है। चलिए देखते हैं कुछ सॉन्ग। ओ मेरी जान मेट्रो मूवी का है। और नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए काफ़ी राना केदारनाथ का, एक और देख लेते हैं, खामोशियाँ अरिजीत सिंह का। तो एक काफ़ी साइलेंट लव जो है वो सालों से इस पर्सन के मन में आपके लिए रहा है और आप जानते हो इस पर्सन को, आप बहुत एडमायर भी करते हो, रिस्पेक्ट भी करते हो, लेकिन आपने कभी इस एंगल से नहीं सोचा था या सोची सोचा होगा, बट धीरे धीरे वो चीज़ जो है वो फुलफिल होगी और आप लोग यहाँ पर रिलेशनशिप में आओगे, ठीक है, क्योंकि ये ईश्वर भी चाहते हैं, क्योंकि इस तरीके से प्यार जो है वो बहुत रेयर लोग करते हैं आजकल के ज़माने में, जहाँ पे चीटिंग डिवोर्स बहुत फ्रीक्वेंट हो गया है, तो ऐसी एनर्जी यहाँ पे आ रही है। तो ये थी आपकी रीडिंग, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही है तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.